अनुपाई डर देश्मा धन धन तोड लागामा धन्य धन्य द्विजन जाक्तिने जाउत्वान्य वाक्त अकाउ जाउत्वान्य वाक्त अकाउ योगी पूर्व जन्मना जने वाला संग थे आती वाला प्रभु संगाथे प्रगाटिया के वाब वाक्त नाम खुशा के वाब वाक्त नाम खुशा वेलकम बेक टू माई यूटूब चैनल गुचू राइडर गुचू राइडर के चैनल में आप सबका तह दिल से स्वागत है दोस्तों बॉर्ट टाइम के बाद एक और ऐसी राइड करने जा रहे है जहांपर हम पूरा देन स्पेंट कर सकते हैं और लोकेशन अरवली जिले में है और बिलोडा नाम सुना होगा उसके आसपास का ही एक लोकेशन है लोकेशन का नाम है तोड़ा और पहाडा गाम भी कहते हैं तो यह लोकेशन वैसे किसलिए फेमस है वो मैं बताऊंगा बट आज का वीडियो लंबा होने वाला है और बहुत सारी जगा जो तोड़ा गाउं के अंदर है देखने लाएक है वो सारी की सारी जगा हम आज विजिट करने वाले हैं वैसे आपने मेरा सामडा जी वाला वीडियो देखा होगा और अगर आपने वो नहीं देखा हो तो वो ज़रूर देख लेना 15-20,000 लोगों ने वो वीडियो देखा है और में एक इस वीडियो को बनाने का परपस यह है कि शामडा जी जो टेंपल है जो कृष्ण बगवान के नाम से जाना जाता है तो वो इस गाउं में खेलने के लिए आते थे और यहां पर गोपाड़ानन स्वामी का एक क्या बुलते है स्वामी नरायन टेंपल है और विजिट करने लायक है बहुत पुराना है ज्यादा तर डीटेल वहां पर जाके हम लोग कलेक्ट करने वाले है कि exactly temple क्या है history क्या है और कौन-कौन सी जगा देखने लायक है तो मैं और एक हमारे दोस्त है उन्होंने यह मुझे सजेस्ट किया था और उन्होंने बोला कि यार यह वीडियो बनाता है तो मैंने उनको भी बुला लिया है मेरे पीछे यहां पर खड़े है वह कार से आने वा गो खली होाल्य है तो वीडियो में बने रही है वीडियो और उसी हुजा लिए वृप सब्सक्राइब कर देना लाइक गुजरात तो यूट्म अपने हिसाब से भी रिगा फ़्यां करेंगा यज्यदा बाते नहीं करते हैं चली आपना सफर पर स्पश्प करते हैं तो अभी गांबोई से अपनी राइड स्टार्ट कर दी है और यहां से 39 किलोमेटर बागी है हिम्मत नगर से 60 किलोमेटर होता है और मोरासा से भी सम्थिंग 45 या 50 किलोमेटर से बट जगा देखने लायक है और मौनसून का माहूल है तो सोचा कि यह चलते है और यह लोकेशन राजस्तान और गुजरात के बॉर्डर पर पड़ता है तो समझो कि जो अरवली रेंज है माउंटेन रेंज है उसका नजारा हमें आज देखने को मिलने वाला है तो चलिए अपना सफर स्टार्ट करते है और बिंदेश भाई हमारे दोस्त है उन्होंने स्पेशली रिकमेंड किया कि यह लोकेशन पर चलते है वीडियो बनाते है मैंने बुला चलो ठीक है और यह रास्ता है हम लोग आड़ा हत्रोल भी गए थे दसंसेट पॉइंट हडमत संसेट पॉइंट कहते है वह वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो देख लेना और इस मौनसून में अगर वह विजिट नहीं किया तो क्या विजिट किया अभी यहां आगे से हमें लेफ्ट लेना है और य इसी रूट से अभी हम लोग यहांसे लेवा ले रहे हैं और बिलोडा जायेंगे बिलोडा सीटी के अंदर नहीं जाना है रहां से झोदा के लिए एक और रास्ता है तो विलोड सा도 के हैं अगर के लिए जाना है तो हमें सीधा रूट लेना पड़ेगा जो वीय जे नगर 38 और पोडो फॉरेस 50 बस इसी रूट से हमें जाना है आगे अभी यहां से डिस्टन्स सिर्फ 8.7 है यहां से 8-9 किलो मिटर की दूरी है बस फिर पहुंच जाएंगे हम लोग तोरडा बस यहीं कहीं से राइट लेना है बस यहीं से राइट लेना है भाई क्या ही मौसम आगे बस जारी है क्या वहीं पर जारी है क्या या फिर कुछ ओकेशनली आई है अपर 100 मीटर से लेफ्ट तो पारकिंग इदर है शायद हम लोग आलमस्ट पहुंच चुक है यहीं पर रुखते हैं फिर अर्वल्ली में आया हुआ टोरडा गाउं स्वामी नरायन टेंपल के लिए जाना जाता है सद्गुरु गुपाडणन्द स्वामी की जन्म भूमि यानि की टोरडा यहां की हिस्ट्री तो जानेंगे ही लिए लिए प्रश्ट प्रश्ट प्रश लेकिन पहले पूरा मंदीर देख लेते हैं फिर पूरड़ा गाउं का टूर भी करेंगे और आप घर बैठे बैठे यह पूरा मंदीर अभी आप अब इस बुझ्जू रइडर के चैनल पर देख रहे हो तो को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को शेर कर देना चले मैं झाल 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 झाल